नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे और आपके YouTube channel online earning store में। आज के इस वीडियो में मैं आपको spice money एप्लीकेशन द्वारा मिनी स्टेटमेंट कैसे निकालते हैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। spice money एप्लीकेशन में मिनी स्टेटमेंट निकालने का सर्विस या फिर मिनी स्टेटमेंट निकालने का ऑप्शन तो ऐड हो गया था, लेकिन यह सर्विस पूरी तरीके से लाइव नहीं हुआ था। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसके ही बारे में बताने वाला हूँ कि spice money के एप्लीकेशन द्वारा आप मिनी स्टेटमेंट कैसे निकाल सकते हैं। यह सर्विस spice money के एप्लीकेशन में पूरी तरीके से अभी लाइव हो गया है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपका spice money का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे ही आप spice money का एप्लीकेशन ओपन कर लेते हो, spice money के एप्लीकेशन में आपको एक मिनी स्टेटमेंट का एक नीचे ऑप्शन शो होगा। तो आपको क्या करना है, मिनी स्टेटमेंट का जो ऑप्शन शो हो रहा है तो उस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हो उसके बाद ऊपर आपको क्या करना है, ऊपर आपका एक डिवाइस का ऑप्शन यहाँ पर शो हो रहा होगा। तो आपको क्या करना है, जो भी आपके पास इनमें से डिवाइस है तो एक डिवाइस आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मेरे पास मंत्रा का डिवाइस है तो मैं मंत्रा सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है कि मिनी स्टेटमेंट जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है। उसके बाद में नीचे बताया जा रहा है कि सेलेक्ट बैंक और नीचे बताया जा रहा है व्यू ऑल बैंक्स। तो आपको क्या करना है, व्यू ऑल बैंक्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है सर्च बैंक। तो आपको क्या करना है, जिस भी बैंक का मिनी स्टेटमेंट निकालना है तो उस बैंक का नाम आपको यहाँ पर सर्च करना है। तो मुझे H D F C bank का मिनी स्टेटमेंट निकालना है तो मैं H D F C bank यहाँ पर जो तो टाइप करता हूँ और नीचे H D F C bank यहाँ पर आ गया। तो मैं क्या करता हूँ, H D F C bank पर क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद में नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है कि आधार और साइड में बताया जा रहा है कि आधार नंबर। तो आपको क्या करना है, जो भी बैंक आपने सेलेक्ट किया है तो उसके साथ जो भी आधार कार्ड लिंक है तो उस आधार कार्ड का नंबर आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। तो मैं मेरा आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर एंटर कर दे रहा हूँ। तो मैंने मेरा आधार कार्ड का नंबर यहाँ पर एंटर कर दिया है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है कि मोबाइल नंबर। तो आप अगर से कस्टमर का मिनी स्टेटमेंट अगर से निकाल रहे हैं तो कस्टमर का आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है, या फिर आप अगर से खुद का अगर से मिनी स्टेटमेंट निकाल रहे हैं तो आपको आपका मोबाइल नंबर एंटर करना है। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा ही मोबाइल नंबर यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने मेरा मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आपको एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा है तो इस बॉक्स पर आपको चेक मार्क लगा देना है। उसके बाद में नीचे आपको यहाँ पर बताया जा रहा है प्रोसीड। तो आपको क्या करना है, प्रोसीड के पहले आपको आपका जो भी डिवाइस आपके पास है तो आपके डिवाइस को आपको क्या करना है, आपके स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट कर लेना है। जो कि आप देख सकते हैं मैंने मेरा मंत्रा का बायोमेट्रिक डिवाइस मेरे स्मार्टफोन के साथ यहाँ पर कनेक्ट किया है। उसके बाद में आपको क्या करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको उसके बाद अलाउ करना है और ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में बताया जा रहा है कि please any finger one scanner. तो मैं क्या करता हूँ, मेरा थंब बायोमेट्रिक डिवाइस पर लगाता हूँ। जैसे ही मैंने मेरा थंब बायोमेट्रिक डिवाइस पर लगाया तो बताया जा रहा है कि प्लीज वेट, और ऊपर यहाँ पर जो तो आप देख सकते हैं ऊपर बताया जा रहा है होम। उसके बाद में नीचे बताया जा रहा है spice money I C I C I बैंक, नीचे बताया जा रहा है मिनी स्टेटमेंट और नीचे बताया जा रहा है कि AEPS transaction for mini statement has been complete successfully, मतलब कि जो मैंने मिनी स्टेटमेंट का जो ट्रांजेक्शन किया था तो ये सक्सेसफुली हो गया है। यहाँ पर यहाँ पर जो तो डेट बताया जा रहा है चार मई 2020, टाइम बताया जा रहा है दो बज के अट्ठावन मिनट। उसके बाद में यहाँ पर ट्रांजेक्शन का आईडी, मेरा आधार नंबर लास्ट का फोर डिजिट बताया जा रहा है, बैंक का नेम यहाँ पर मेरा बताया जा रहा है जो कि H D F C bank, और नीचे mini statement for recent transaction, मतलब कि मिनी स्टेटमेंट का जो रिसेंट के जो ट्रांजेक्शन है तो यहाँ पर बताया जा रहा है, जो कि अवेलेबल बैलेंस भी मेरे H D F C bank का बताया जा रहा है जो कि है तेरह सौ छियानवे रुपये। उसके बाद में डेबिट बताया जा रहा है five point nine debit R C D यहाँ पर जो तो फाइव पॉइंट नाइन। तो यहाँ पर आप पूरा ट्रांजेक्शन हिस्ट्री यहाँ पर देख सकते हो, पूरा यहाँ पर जो तो ट्रांजेक्शन हिस्ट्री यहाँ पर आ गया और मेरा अवेलेबल बैलेंस भी यहाँ पर बताया जा रहा है। उसके बाद में मैं ट्रांजेक्शन यहाँ पर जो चेक करता हूँ कितने ट्रांजेक्शन यहाँ पर बता रहे हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, तो नौ ट्रांजेक्शन यहाँ पर जो तो आ रहे हैं, जो कि साइड में आपको यहाँ पर दिख रहा है डेबिट डेबिट डेबिट, और मतलब कि यहाँ पर डेबिट मेरे अकाउंट से ये पैसा हुआ है और क्रेडिट अगर से रहता तो सी आर बताते हैं यहाँ पे, मतलब कि क्रेडिट। तो मैंने जो मिनी स्टेटमेंट का जो ट्रांजेक्शन किया था, मिनी स्टेटमेंट जो मैंने निकाला था H D F C bank का, तो ये ट्रांजेक्शन सक्सेसफुली यहाँ पर जो है तो हो गया है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। मैंने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब मैं क्या करता हूँ, दूसरे बैंक का भी मिनी स्टेटमेंट निकाल के यहाँ पर जो तो चेक करता हूँ, दूसरे बैंक का निकलता है या फिर नहीं निकलता है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर जो तो चेंज पर क्लिक कर लेता हूँ, व्यू ऑल बैंक्स पर क्लिक करता हूँ और मेरा महाराष्ट्र बैंक में भी अकाउंट है तो मैं महाराष्ट्र यहाँ पर जो तो टाइप करता हूँ बैंक ऑफ महाराष्ट्र। उसके बाद में मेरा आधार नंबर नीचे मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ, मोबाइल नंबर आ गया और यहाँ पर बॉक्स पर चेक मार्क आ गया। उसके बाद में मैं क्या करता हूँ, प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ। जैसे मैं प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर रेड लाइट डिवाइस का जल गया है। मैं यहाँ पर जो तो डिवाइस पे थंब लगा देता हूँ। जैसे मैं डिवाइस पे थंब लगाता हूँ तो यहाँ पर प्लीज़ वेट, हमें यहाँ पर थोड़ा वेट यहाँ पर करना पड़ेगा। थंब फिर से यहाँ पर थोड़ा वेट कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर आ गया spice money ICICI bank mini statement, पूरा जैसे पहले से बता रहा था तो उसी तरीके से यहाँ पर बता रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर मेरा ट्रांजेक्शन का आईडी, आधार नंबर, उसके बाद में नीचे यहाँ पर बताया जा रहा है बैंक का नेम बैंक ऑफ महाराष्ट्र। उसके बाद में नीचे बताया जा रहा है mini statement for recent transactions और अवेलेबल बैलेंस बताया जा रहा है जो कि है वन रुपीज़। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि credit R deposit one rupees, debit हुआ है आर विड्रॉल, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर पूरा डेबिट क्रेडिट डेबिट क्रेडिट यहाँ पर इस तरीके से बताया जा रहा है। और यह पूरे नौ ट्रांजेक्शन यहाँ पर जो है तो शो हो रहे हैं, जो कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र का मैंने मिनी स्टेटमेंट निकाला है। तो मैं तो मैंने बैंक ऑफ महाराष्ट्र बैंक का मिनी स्टेटमेंट निकाला है spice money एप्लीकेशन द्वारा। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र का भी मिनी स्टेटमेंट सक्सेसफुली निकल गया है। तो मैं अब क्या करता हूँ, इसे जो है तो बैक ले लेता हूँ। जैसे मैं बैक ले लेता हूँ तो अब मैं क्या करता हूँ, जो हमारा मेन बैंक है S B I bank, State Bank of India, तो एस बी आई बैंक का मैं एक बार चेक करके देखता हूँ कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट निकल रहा है या फिर नहीं निकल रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, व्यू ऑल बैंक्स पर क्लिक कर लेता हूँ। ऊपर आ गया है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद में नीचे यहाँ पर आधार नंबर मुझे एंटर करना पड़ेगा। मैंने मेरा आधार नंबर एंटर कर दिया। उसके बाद में मैं प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करता हूँ डिवाइस में रेड लाइट जल गया है। उसके बाद में मैं डिवाइस पे थंब लगाता हूँ। जैसे ही मैं डिवाइस पे थंब लगाता हूँ तो मुझे बताया जा रहा है कि प्लीज़ वेट। तो हम थोड़ा यहाँ पर वेट कर लेंगे और देखते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट जो है तो निकलता है या फिर नहीं निकलता है। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्लीज़ वेट। तो हम थोड़ा वेट यहाँ पर कर लेते हैं। जितना भी यहाँ पर हमें समय लगेगा तो थोड़ा वेट यहाँ पर हमें करना पड़ेगा, because State Bank of India का सर्वर का कुछ तो प्रॉब्लम चल रहा है, इसलिए से शायद स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट शायद नहीं निकलेगा, ऐसा तो मुझे लग रहा है, क्योंकि मैंने इसके पहले भी ट्राई किया था लेकिन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट नहीं निकला था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्लीज़ वेट। तो हम यहाँ पर बहुत देर से मतलब कि तकरीबन एक, एक मिनट तो हो गया है, अभी बता रहा है प्लीज़ वेट। तो हम थोड़ा अभी वेट कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं फिर भी यहाँ पर प्लीज़ वेट ही बता रहा है। इसका मतलब यही है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट नहीं निकल रहा है। यहाँ पर बताया जा रहा है dear agent status for this transaction is failed, please do not give cash to customer. मतलब कि प्रिय एजेंट इस लेन देन की स्थिति फेल्ड है, कृपया ग्राहक को नगद ना दे। मतलब कि इस ट्रांजेक्शन यहाँ पर जो तो ये ट्रांजेक्शन फेल्ड हुआ है और spice money बोल रहा है एजेंट को कि आप कस्टमर को प्लीज़ करके कोई भी पैसा मत दो। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने तीन बैंक का मिनी स्टेटमेंट निकाल के आपको बताया spice money एप्लीकेशन के द्वारा। सबसे पहले H D F C bank का, तो H D F C bank का मिनी स्टेटमेंट सक्सेसफुली निकल गया। उसके बाद में मैंने बैंक ऑफ महाराष्ट्र का मिनी स्टेटमेंट निकाला, तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र बैंक का भी mini statement successfully spice money application द्वारा निकल गया। उसके बाद में मैंने क्या किया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट निकाला, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का मिनी स्टेटमेंट नहीं निकला। तो मैं क्या करता हूँ, हिस्ट्री पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं हिस्ट्री पर क्लिक कर लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं A P S T D S यहाँ पर बता रहा है। उसके बाद में मैं ए पी एस क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैं ए पी एस पर क्लिक कर लेता हूँ तो कैनरा बैंक का जो मैंने पैसा वगैरह विड्रॉल किया था तो ये वो यहाँ पर जो है तो बताया जा रहा है। उसके बाद में मैं वैलेट पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे मैं वैलेट पर क्लिक कर लेता हूँ तो ये ट्रांजेक्शन्स की मेरी हिस्ट्री यहाँ पर जो तो आपको दिख रही होगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि spice money के एप्लीकेशन द्वारा मिनी स्टेटमेंट कैसे निकालते हैं। तो इस तरीके से आप spice money के एप्लीकेशन द्वारा किसी भी बैंक का मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हो। और आप अगर से spice money का रिटेलर आईडी अगर से लेना चाहते हो, आप अगर से spice money का रिटेलर आईडी का रजिस्ट्रेशन अगर से आप करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा व्हाट्सअप नंबर और कॉलिंग नंबर आपको प्रोवाइड कर दिया है। आप मुझे कॉल करके या फिर आप मुझे व्हाट्सएप पे चैट करके मुझसे spice money का रिटेलर आईडी ले सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि spice money के एप्लीकेशन द्वारा आप किस तरीके से मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं। करता हूँ, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर से अच्छा लगा होगा तो वीडियो को प्लीज़ करके लाइक करो। आपके दिल में जो भी सवाल होगा नीचे कमेंट्स के माध्यम से मुझे प्लीज़ करके जरूर से बताओ। और अभी तक आपने online earning store YouTube channel को सब्सक्राइब अगर से नहीं किया होगा तो जरूर करो। Thank you for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए ऑनलाइन अर्निंग स्टोर।
YouTube channel.